प्रदेश में पिछड़े जिले के नाम से प्रसिद्ध मेवात जिले से आए दिन सरपंचों द्वारा विकास कार्य न कराने के मामले सामने आ रहे हैं। कहीं सरपंच जिम्मेदार होता है तो कहीं गांव वालों का भी कसूर होता है। ऐसा ही एक मामला किरंज गांव से सामने आया, जहां लोगों ने फिरने के मेन रास्ते को पूरी तरीके से बंद कर दिया। गांव वालों के मुताबिक कुछ लोगों ने फिरने के मेन रास्ते में अवैध तरीके से पशुओं का गोबर डालना शुरू कर दिया और मकान भी बना दिए, जिससे लोग बेहद परेशान हैं। ऐसे में अब इस परेशानी के लिए सरपंच को जिम्मेदार माने या गांव वालों को, लेकिन इतना जरूर है कि लोगों को निकलने बढ़ने में परेशानी हो रही है। किरंज गांव के लोगों ने बताया कि फिरनी के मेन रास्ते में तो गांव के लोगों ने कब्जा कर रखा है, लेकिन कुछ ऐसे भी रास्ते हैं जिन पर किसी तरह का कोई कब्जा नहीं है, फिर भी उन्हें सरपंच ने पक्का नहीं कराया है। ग्रामीणों की माने तो रास्तों की मरम्मत के लिए वे कई बार सरपंच से कह चुके हैं, लेकिन कोई सुनवाई नहीं हो रही है। मामले को तफसील से समझने के लिए सुनवाएंगे आपको गांव वालों की जबानी।
क्या नाम है जी आपका?
ये सब भाई साहब।
गांव कौन सा है?
किरंज।
ये जो रास्ता है जो बदहाल है, कौन सा गांव का ये रास्ता है?
किरंज का है जी।
किस तरह की परेशानी है, कब से ये बदहाल है?
जी हम तो छोटे से जवान हो गए और बूढ़े भी होने चल दिए। हमने तो सदा मदा से ऐसे ही देखो जी, ना कोई विधायक सुने, ना कोई सरपंच सुने, ना कोई सुने।
आखिर वजह क्या है जो इस रास्ते
वजह हमें थोड़ी यूँ है कि थोड़ा हमारे मकान आ रहे हैं हमारे खुदन के, तो ये मकान थोड़े से अगर हट जाओ हम कर ले वहाँ तो हमारे काम सब हो जाए।
जी जी। तो इसका मतलब आप ही शिकायत करने वाले हैं और आप ही अड़चन डालने वाले हैं।
और हमारे ही यहाँ तो बस हाँ अब कैसे ही लगा ले।
तो इसका समाधान तो आपसे ही होगा, आप करेंगे समाधान होगा, जाहिर सी बात है।
जिक्र भी लिए बालक हैं, कुछ ना माने, कुछ ऐसी प्रॉब्लम आई पड़ी है हम बहुत ज़्यादा।
काफ़ी दिनों से परेशान वो है जी गंदा, और ये काफ़ी घर है यहाँ के जो बने हुए हैं और काफ़ी गंदगी फैली हुई है। यहाँ से जो भी दिख रहा है आपके सामने सारा ब्लॉक है, आगे से चल के जो भी आ रहा है सारे यहाँ से कोई सारे मच्छर वच्छर पैदा हो रहे हैं, बच्चे बीमार हो रहे हैं, हॉस्पिटल में लेके जा रहे हैं, हॉस्पिटलों में काफ़ी अच्छी गंदगी हुई पड़ी है। यहाँ कहने का मतलब ये है कोई निकल नहीं पाता यहाँ, तो इंसान तो इंसान क्या ढोर भी नहीं निकल सकता यहाँ कर।
आखिर वजह क्या है, किस वजह से इसको रास्ते को रोका गया?
वजह यही है जी, ये मकान है जी, ये रास्ते में आ रहा है जी, जो ये मकान दिख रहा है जी, इसकी वजह से ये सारा रुका पड़ा है जी।
जी। सरपंच से आप लोगों ने इसके बारे में अवगत कराया किस तरह की परेशानी है?
कई बार बोल दिया सरपंच जी कहाँ तक करे, सरपंच जी बैकवर्ड उसमें पड़ता है जी, बैकवर्ड उसमें तो वो कहाँ तक अपनी टाँट फुड़वाए, वो अपनी वो कहाँ तक वो कराएगा जी।
कहीं पे कोई शिकायत दी हो इस मामले की?
शिकायत भी कई बार दे दी जी, शिकायत इनसे भी कह ली, सबसे कह ली, हाथ जोड़ के भी कह ली या वैसे भी कह ली, पर कोई सुनाई नहीं है जी किसी की भी। काफ़ी काफ़ी परेशानी हो रही है।
क्या चाहते हैं?
अब थोड़ी बारिश हो जाती है तो यहाँ पर वैसे भी नहीं निकलना नि, निकल पाता, कोई भी नहीं निकल पाता है यहाँ से। तो यहाँ से सारा ही ब्लॉक है ये तो। अगर यहाँ के जो इस साइड के लोग हैं ना, अगर यहाँ पर बारिश हो जाती है ना, इस साइड में आ जाते हैं तो वो शाम को अपने घर भी नहीं जा, जा पाते इस रास्ते की वजह से।
क्या चाहते हैं आप?
बस यही है जी, हमारा ये रास्ता पूरा खुलना चाहिए जी। इसमें कई गांव है जो पूरा फिर नहीं है जी, कई गांव लगते हैं यहाँ पर, आते जाते हैं और कोई रास्ता ही नहीं है और यहाँ के निकलना वो हो रहा है सारा। यही है, हम तो जी ये काम हो जाए जी, अपना विकास हो जाए, कोई दिक्कत नहीं है, रास्ता खुल जाए हमें तो।